हैदराबाद में लंस यूनिवस्टी जामशरों के डाक्टर प्रोफिसर वाइस चंसलर डाक्टर बीखा रमकी के अधत में आलूदा पानी से होने वाली बिमारियों के मुतलिक आगाई मौम के लिए रेली निकाली रेली के शुरुका ने हापने हाथों में बैनर्स तामे हुए थे रेली के शुरुका ने मिडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि 11 मारज से हैदराबाद के तमाम यूनिवस्टी जो पानी से होने वाली बिमारियों के मुतलिक आगाई फराम कर रहे हैं आज इस रेली का जो में जो टॉपिक था वो था वोटर बॉर्ट बॉर्ट डिजीज़ मतलब वो बीमारियां जो पानी से होती है तो अब उन बीमारियों से जैसे उनमें से सबसे बड़ी बीमारी आपने सुना होगा टाइफ़ोड जिसे मुद्दे का बुखार भी का जात पानी की बहुत मतलब पानी का बॉत मसला है कि या तो साफ पानी नहीं होता या पानी कम होता है एक तो पानी कम होता है और जो पानी होते वो भी साफ नहीं होता तो पानी को साफ कैसे रखा जाए और इतनी खतरनाक बीमारियों से कैसे बचा जाए उस पे हमने एक सेमिनार कि पाई निकाली तो तो सबसे आसान घरों में अपलाई कि आजा सकता है उसमें कि फाइदा निए प्मारी अगर हम लोग पानी को अबाल के पिया जा सकते हैं तो मतलब majority of the disease से हम लोग निजात हासिल कर सकते हैं तो इसलिए हमारा ये अजन्डा था कि हम लोग में awareness कर सकते हैं आज इस्रेली का मक्सद ये है कि हमने यहां पर एक seminar हुआ था सफाई के हिसाब से कि सफाई रखनी चाहिए ताकि बीमारिया कम से कम हो तो उसमें प्रोफेसर बीखाराम देवरजानी ने उन्होंने ये समेना रेरींच करवाया था और ये हर स्कूल में विजिट करेंगे ताकि सफाई के हिसाब से हम लोगों को सफाई से प्रिवेंट रख सके ताकि बीमारिया कम से कम हो दूसरी जनब प्रेस कलब हैदराबाद में वाइस चैंसलर डाक्टर बीखाराम एडिशनल कमिशनर हैदराबाद ताहिर अली मेमन और दीगर ने प्रेस कमवर्ट से किताब करते हुए काहें के पानी हमेशा साफ सुतरा और उबाल कर पियें पानी को फिल्टर करें और किलोरीन के गोलियां और सूरज के रोशनी से भी साफ कर सकते हैं जो पानी इसका लेस दन वन परसंट में एक परसंट से भी कम जो पानी है वो इन्सान के कामाता है जो पीता है सेथ वसफाई के मुतलिक मौलूमात पर खुद भी अमल करें और अपने खानदान और दीगर लोगों तक पहुंचा कर बाजमेवार शहरी होने का सुबूत दें कैमेरा में नजर महमसियाल के साथ काइमली जमाली ऑनलाइन इंडस टीवी हिदराबाद